नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल AK All-Rounder में। दोस्तों आज के इस वीडियो में फिर आप लोगों के सामने मैथ्स का एक धमाकेदार क्वेश्चंस लेकर उपस्थित हुआ हूं। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि gullak me kitna rupya hai, आप कैसे पता करेंगे कि gullak me kitna rupya hai. तो आप में से बहुत से ऐसे युवा साथी होंगे जो gullak को तो अवश्य देखे होंगे, अगर देखे नहीं है तो नाम तो अवश्य सुने होंगे। और बहुत से ऐसे जगह है जहाँ gullak को अखमुना भी कहा जाता है। आप जहाँ रहते हैं इसे आप क्या कहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब आप में से बहुत से ऐसे युवा साथी हैं जो सोच रहे होंगे और कह रहे होंगे कि गुरु जी यह तो बहुत ही आसान है, gullak को उठाकर पटक के फोड़ देंगे और गिन लेंगे कि कितना रुपया है। लेकिन फ्रेंड्स आपको बता दें कि इसमें शर्त है कि न तो gullak को आपको तोड़ना है न फोड़ना है, और आपको बताना है कि gullak me kitna rupya hai. कैसे पता करेंगे इसके बारे में ही आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चंस में दिया हुआ है कि 25 पैसा के 80 कॉइन है और 50 पैसा के 120 कॉइन्स है और 1 रुपया के 50 कॉइन्स है। तो आपको बताना है कि फाइंड टोटल अमाउंट, यानी कि टोटल आपको बताना है कि कितना रुपया है इस gullak में। फ्रेंड्स आपको बता दें कि इस तरह के क्वेश्चंस बनाने के लिए आपको एक कॉन्सेप्ट सीखना जरूरी है, एक फॉर्मूला सीखना जरूरी है। Total amount is equal to N one into D one plus N two into D two plus N three into D three. अब आपके मन में यह प्रश्न उठ रहे होंगे और आप सोच रहे होंगे कि क्या गुरुजी यह एन वन डी वन यह क्या कर रहे हैं, आखिर यह एन वन डी वन क्या है। आपको बता दें कि यहाँ एन जो है वह नंबर ऑफ कॉइन्स है और डी जो है वह डिनोमिनेटर ऑफ कॉइन्स है, ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा आपको एक बात तो अवश्य पता होगा कि एक रुपया में एक रुपया में सौ पैसा होता है, एक रुपया में सौ पैसा होता है और सौ पैसा is equal to one rupees, यह तो आपको पता होगा। और आपको बता दें कि इसी पर यह कॉन्सेप्ट है, इसी पे आधारित है। जैसे एक रुपया बराबर सौ पैसा, उसी प्रकार से पांच रुपया बराबर पांच सौ पैसा, यह तो आपको पता ही होगा। उसी प्रकार से छह रुपया को अगर पैसा में कन्वर्ट करेंगे तो सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि छह सौ पैसा होगा। जैसे मान लीजिए कि पांच रुपया है तो पांच रुपया बराबर पांच सौ पैसा होता है, और अगर इसको रुपीज में कन्वर्ट करना है तो पांच सौ गुने वन बाई हंड्रेड, यानी कि एक बटा सौ से गुना करेंगे और ये कट जाएगा, यानी कि आपका पांच रुपया हो गया। उसी प्रकार से अगर मान लीजिए कि पच्चीस पैसा है, पच्चीस पैसा को रुपया में कन्वर्ट करना है तो पच्चीस गुने वन बाई हंड्रेड, यानी कि यह कट गया पच्चीस चौका के सौ, यानी कि वन बाई फोर्थ, याद रखेंगे वन बाई फोर्थ, यानी कि एक रुपया का चौथा भाग हो गया। उसी प्रकार से पचास पैसा जो है, पचास पैसा को वन बाई टू लिख सकते हैं। उसी प्रकार से बीस पैसा है, बीस पैसा को वन बाई फाइव लिख सकते हैं। उसी प्रकार से मान लीजिए कि दो रुपया है तो दो रुपया को दो लिख सकते हैं, दो रुपया को दो लिख सकते हैं। यह हमें उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा, यानी कि फ्रैक्शन के फॉर्म में कैसे आप इसे लिखेंगे, डिनोमिनेटर ऑफ कॉइन्स कैसे आप लिखेंगे, यह आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चंस पे। क्वेश्चन में आपको निकालना है फाइंड टोटल अमाउंट, यानी कि टोटल अमाउंट कितना है इस gullak में, टोटल अमाउंट कितना है, टोटल रुपया कितना है यह gullak में, आपको बताना है कि इस gullak में आखिर कितना रुपया है। बहुत ही आसान है, ध्यान देंगे। Total amount, total amount is equal to Total amount is equal to N one into D one, यानी कि एन वन जो है वह नंबर ऑफ कॉइन्स है, यानी कि सबसे पहले लेते हैं पच्चीस पैसा के अस्सी कॉइन है, पच्चीस पैसा के अस्सी कॉइन है, अस्सी कॉइन है कितना, पच्चीस पैसा को, तो पच्चीस पैसा को पच्चीस पैसा को फ्रैक्शन के फॉर्म में वन बाई फोर लिख सकते हैं ना, तो इसको वन बाई फोर लिख देंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट पचास पैसा के एक सौ बीस कॉइन है, यानी कि एक सौ बीस जो कॉइन है यानी कि एक सौ बीस सिक्का है पचास पैसा वाला, तो पचास पैसा को फ्रैक्शन में रुपीज में कैसे कन्वर्ट करेंगे, वन बाई टू लिखेंगे। या कैसे लिख रहे हैं आपको पता चल रहा होगा, पचास पैसा जो है एक बटा सौ से गुना किया हुआ है, यानी कि पचास दूनी के सौ, यानी कि वन बाई टू, यानी कि हाफ रुपया है, यानी कि आधा रुपया है आप कह सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं plus rupees one, rupees one यानी कि एक रुपया के पचास कॉइन है, यानी कि पचास गुने एक। अब कुछ नहीं करना है, चार से कट गया बीस चौका अस्सी, दो से कट गया साठ दूनी एक सौ बीस, और इधर पचास यानी कि बीस और साठ हो गया अस्सी और पचास हो गया आपका एक सौ तीस, यानी कि पचास बीस सत्तर और साठ हो गया एक सौ तीस, यानी कि आपका टोटल इस gullak में एक सौ तीस रुपया है। कुछ नहीं किया, आप यहाँ ध्यान देंगे N one into D one plus N two into D two plus N three into D three. N one जो है, एन जो है वह नंबर ऑफ कॉइन्स है, यानी कि सिक्कों की संख्या है, और डी जो है वह डिनोमिनेटर ऑफ कॉइन्स है, यानी कि जो कॉइन है उसका डिनोमिनेटर है। फ्रेंड्स, हमें उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर gullak में कितना रुपया है, आप कैसे पता कर सकते हैं, आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।